असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल सालिह डिजाइनर फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको कलियों वाले फ्रॉग की कटिंग और स्टीचिंग सिखाऊंगी आपनी अगर हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो पिलीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन पर किलिक करें तक हर ने आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आफ तक पहुंचता रहें वीवर्ज ये एक नॉर्मल शर्ट का कपड़ा है जिससे टॉप के पार्ट पर हम योक और बॉटम के पार्ट पर हम चार कलियां डालेंगे ये कलियां फ्रंट पर दो और बैक पर भी दो होंगी तो कटिंग से पहले मैं आपको इसका साइज बता देती हूँ फराग की लेंद हम 40 इंच तयार करेंगे चैस्ट हम 22 इंच पर तयार करेंगे फिटिंग हम 21 इच रखेंगे बाजु हम 20.5 इंच पर तयार करेंगे और ये हमने 5 गज लैस ली है जो हम कलियों में अड़जेस्ट करेंगे यह देखें बहुत ही खुसरत लैस है सीडी टाइप की अब हम कटिंग शुरू करेंगे सिलाई का मार्जन रखते हुए हम इस बारडर को तार लेंगे अब हम इस कपड़े की उरेव निकालते हुए इसको सीधा कर लेंगे और टॉप के पार्ट को अलग कर लेंगे फ्रन्ट और बैक का 20 इंच पर हमने चस्ट तयार करनी है सिलाई और कटिंग का मार्जन रखते हुए हम 25 इंच पर इसको अलग कर लेंगे अब हम इस तरह फॉल्ड करेंगे यह देखें फ्रन्ट यह फ्रन्ट के पार्ट पर हमने पॉटली बटन लगाने है तो सिलाई का मार्जन रखते हुए हमने यहां एक इंच पर निशान लगाया है यह देखें बैक के पार्ट को अब हम इस तरह एक इंच की दूरी पर रखेंगे और यहां तीरे का निशान लगाएंगे यह कपड़ा हमारा फॉल्डिंग में है तीरा हमने पंद्रा इंच तयार करना है तो सिलाई का मार्जन रखते हुए हम 16 इंच पर निशान लगाएंगे यह देखें इंची टेप को इस तरह रखते हुए शोल्डर की हमने तिर्ची कटिंग करनी है तो उसका मार्जन रखते हुए हम आर्म होल के लिए 9 इंच पर निशान लगाएंगे अब हम इस तरह लाइन ड्रा कर लेंगे यहां से हम इस तरह गुलाई देंगे चैस्ट हमने 22 इंच पर तयार करनी है इस तरह इंची टेप को रखते हुए हम 11 इंच पर निशान लगाएंगे फिटिंग हम 21 इंच पर तयार करेंगे तो इंची टेप को इस तरह रखते हुए हम 10.5 इंच पर निशान लगाएंगे अब इस तरह लाइन ड्रा कर लेंगे शॉल्डर से हम इस तरह तिर्चा निशान लगाएंगे यहां से हम कट का निशान लगा लेंगे अब हम यहां से कपड़े को सीधा कर लेंगे बैक के पार्ट को लग करते हुए फ्रंट के आर्म हॉल पर हम निशान लगाएंगे और कटिंग करेंगे यहां एक इच का गैप छोड़ते हुए अब हम बोटन के पार्ट की कटिंग करेंगे वीवर्स चालीस इंच पर हम फ्राग तियार करेंगे तो साड़े चौदा इंच हमने योक के लिए कपड़े को लग कर लिया है साड़े तीन इच पर हमारा पैच लगेगा तो यह अठारा इंच का हिसा निकालते हुए बाकी हमने बाइस इंच पर यह सेंटर का बार्ट और कलियों के लिए कपड़ा लग करना है इस लाई का मारजन रखते हुए हमने 23 इंच पर यह कपड़ा अलग कर लिया है Weaver ये 21 इंच पर हमने fitting तेयार करनी है 4-4 इंच की हमने 2 कलियां डालनी है तो बाकि हमारे पास 13 इंच बचेगा ये देखें सिलाई का मार्जन रखते हुए हमने 14 इंच पर इस कपड़े को लग कर लिया है ये फ्रन्ट और बैक के दोनों पार्ट हैं अब हम इस तरह इस को लग करेंगे अब इसी सेंटर के पार्ट का साइज करते हुए हम कलियों के लिए भी कपड़े को अलग कर लेंगे ये 4 इंच पर हमने कलि तयार करनी है सिलाई का मार्जन रखते हुए हम 5 इंच पर इस तरह निशान लगाएंगे अब इसके दूसरी हिसे पर इस साइड पर भी हम 5 इंच पर निशान लगाएंगे अब हम इन दोनों निशानों को इस तरह पकड़ते हुए यहां रखेंगे और कट कर लेंगे अब हम सेंटर के पार्ट को इस तरह फोर लेयर में रखेंगे यह देखें यह फ्रांट और बैक दोनों की हैं और यह भी हमारी फोर कलिया है इसना रखते हुए यहां से हम गॉल शेप देंगे इंची टेप को इस तरह तीन इंच पर रखेंगे और यहां से निशान लगाते हुए कट कर लेंगे अब इसके बाद हम बाजों की कटिंग करेंगे यह देखें बाजों के लिए हमने कपड़े को इस तरह बिछा लिया है यह कपड़ा हमारा चुडाई में कम है यह बैक साइड पर हम जोड लगाएंगे यह डबल जोड है इस तरह रखते हुए अब हम फॉल्ड करेंगे यह आर्म होल का साइज हमने नौ इच रखा है तो इसलिए इस बाजों की चुडाई भी हम यह देखें सवा नौ इच पर निशान लगाते हुए कटिंग करेंगे और यहां से साड़े तीन इच की दूरी पर इंची टेप को रखते हुए हम निशान लगाएंगे बाजों हमने साड़े बीस इच तियार करनी है तो इदेखें सिलाई का मारजा रखते हुए हमने सवा बाइस इच पर इसको कट किया है बाजों की मौरी हम सवा 6 इच पर बंद करेंगे सिलाई का मारजा रखते हुए सवा 7 इच पर मैं निशान लगाऊंगी यह हम फ्रंट के दो पार्ट उठाएंगे यह देखें और यहां से निशान लगाते हुए फ्रंट के आर्म होल की हम कटिंग करेंगे इसके बाद हम गले की कटिंग करेंगे गले की कटिंग के लिए हम बुकरम को इस तरह फोल्ड करेंगे मैंने यह गले की चुड़ाई साथ ही च्टकनी है आपने अपने हिसाब से रखनी होगी यह देखें साड़े तीन इच पर मैं निशान लगाऊंगी और गले की गहराई साड़े च्टकनी पर हम निशान लगाएंगे अब हम इस तरह निशान लगा लेंगे और यहां से गोल शेप देंगे हम एक इंच की दूरी पर अब हम यहां से कटिंग कर लेंगे यह कटिंग हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब हम स्टिचिंग करेंगे सबसे पहले हम गला त्यार करेंगे तो उसके लिए हम चिप्स को इस तरह कपड़े पर चिपकाएंगे यह सेंटर वाला हिस्सा रखने से हमारा गला तेड़ा नहीं होता यह एक्स्टर कपड़े को इस तरह कटिंग कर लेंगे अब हम इन दोनों हिस्सों को आपस में टच करते हुए सेंटर करेंगे और यहां कट का निशान लगा लेंगे इसके सेंटर में से कट करते हुए इसको अलग कर लेंगे यह देखें फ्रेंड्स यह फ्रंट के पार्ट पर हमने एक्स्टर मार्जन रखा था यहां चिप्स की स्टिप चिपकाते हुए हमने प्रेस कर लिया है अब हम इसको इस तरह फोल्ड करते हुए यहां तुरपाई कर लेंगे ये देखें फ्रेंद्स इसकी तुरपाई करते हुए ये हमने पोटली बटन बना लिए हैं और साथ ही हमने ये डौरी निकाल ली है ये डौरी बनाने और पोटली बटन बनाने का निंक मैं डिस्क्रीप्शन में डाल दूगी आप हमारी वीडियो में देख सकते हैं कि ये कैसे बनाए जाते हैं अब हम इस हुक को इस तरह रखेंगे पोटली बटन के उपर और निडल के साथ इसको अटैच कर लेंगे ऐसे ही हम सारे बटनों को हुक के साथ अटैच कर लेंगे इसके बाद अब हम इंची टेब को इस तरह रखेंगे और 7 इंच पर निशान लगाएंगे और हमने ये सटिप तियार कर ली है इसके लिए पहले हम राइट साइड वाले हिस्से को जोड़ेंगे अब हम इसको जोड़ेंगे इस निशान से हम बटन लगाना स्टार्ट करेंगे और एक-एक इंच की दूरी पर हम ये बटन लगाएंगे आप चाहें तो वन साइड फूट से भी लगा सकते हैं इसको अब हम इस तरह फॉल्ड करेंगे और यहां सिलाई लगा लेंगे ये योग के हिस्से को भी इस तरह फॉल्ड करते हुए हम कट लगाएंगे अब इस गले को इस पे रखते हुए हम ये रॉंड में सेंटर करते हुए सिलाई लगा लेंगे ये सिलाई लगा ली है अब यहां से कट करते हुए इसको इस तरह के साथ फॉल्ड कर लेंगे अब हम इसको इस तरह फॉल्ड करेंगे और प्रेस कर लेंगे अब हम फ्रेंट के पार्ट को इस तरह फॉल्ड करेंगे और बैक के उपर रखते हुए हम बैक के गले की कटिंग करेंगे यहां से साइज करते हुए सिलाई का मार्जन छोड़ते हुए हम यह निशान लगाएंगे और इंची टेप को यहां रखते हुए गहराई के लिए हम चार इंच पर निशान लगाएंगे बैक के गले के लिए हम उरेम में सटिप कटिंग करेंगे और यह सबाइंच की दूरी पर हम फिर से कटिंग करेंगे और इन दोनों को अपस में इस तरह हम जोड़ लेंगे अब हम इस सटिप को इस तरह रखेंगे और रॉन में सलाई लगा लेंगे यहां कट लगा लेंगे और यह सटिप पर भी इसके बाद इस कपड़े को सटिप की तरह मोड़ते हुए हम यहां रॉन में सलाई लगाएंगे इसके बाद फ्रेंट के पार्ट को हम इस तरह रखेंगे और इसके साथ टच करते हुए सलाई लगाएंगे अब हम इस पट्टी को इस तरफ मोड़ते हुए यह देखें यह फ्रन्ट और बैक के गले की हम तुर्पाई कर लेंगे यह तुर्पाई हमने कर ली है अब हम चैस्ट और फिटिंग का निशान लगाएंगे इंची टैब को इस तरह सेंटर में रखते हुए हम 22 इंच पर निशान लगाएंगे ऐसे ही इस तरफ फिटिंग के लिए हम 21 इंच पर निशान लगाएंगे यह फराग मैंने लूस बनाना है आप अपने हिसाब से रखिएगा अब हम इस तरह निशान लगा लेंगे और यहां सिलाई लगा लेंगे यह हमने यॉक पर फिटिंग की सिलाई लगा ली है अब हमने कलियों को जोड़ना है अपस में यह देखें यह कलियों का वो हिस्सा है जहां हमारी फराग बंद होनी है तो अब हम इस कपड़े को यहां फॉल्ड करेंगे और लैस के उपर इस तरह रखते हुए सिलाई लगाएंगे यह एक साइट पर हमने सिलाई लगा ली है अब हम इसके दूसरे हिस्से को इस तरह फॉल्ड करते हुए यहां से पीन अप कर लेंगे और यहां से सिलाई शुरू करेंगे यह हमने दूसरी साइट पर भी लैस टैच कर ली है अब हम इसको सीधा करेंगे इसके बाद अब हम यहां लैस लगाएंगे और तीनों तरफ यह लैस टैच कर लेंगे यह हमने चारों कलियों पर लैस अटैच कर ली है अब हम सेंटर के पार्ट को इस तरह फॉल्ड करते हुए यहां सिलाई का मार्जन छोड़ते हुए इस तरह इसके उपर रखते हुए सिलाई लगाएंगे यह देखें यह चारों कलियां हमने यह सेंटर से फिटिंग का साइज करते हुए अपस में जॉइंट कर ली है यह देखें इस तरह से इन कलियां को अपस में टच करते हुए हम इस तरह इसको फॉल्ड करेंगे और सेंटर में कट का निशान लगाएंगे और ऐसे ही हम यॉक में भी सेंटर में कट का निशान लगाएंगे अब हम योग को इस तरह फॉल्ड करेंगे और जहां हमने ये सेंटर में कट का निशान लगाया है इसके उपर रखते हुए यहां सिलाई लगाएंगे और योग को फ्राग के साथ फिक्स कर लेंगे ये योग पर जो हमने फिटिंग की सिलाई लगाई थी इसको हम इस तरह मोड़ेंगे और फॉल्ड करते हुए यहां सिलाई लगाएंगे ये योग अटैच करने के बाद अब हम नीचे की तरह बार्डर लगाएंगे ये देखें एक तरह से हलका सा खौलते हुए इस तरह बार्डर को रखते हुए उपर की तरह सिलाई लगाएंगे ये राउंड में ये हमने बार्डर लगाते हुए नीचे से भी फॉल्ड कर लिया है ये बाजू का एक्स्टा कपड़ा उताते हुए हमने ये नीचे बार्डर लगाया है और लैस अटैच की है अब हम बाजू लगाएंगे ये देखें बाजू का भी फ्रेंट का हिस्सा है जहां हमने एक्स्टा कटिंग की थी और ये फ्राग का भी फ्रेंट का हिस्सा है अब हम इसको इस तरह साइज करेंगे और यहां अपनी सिलाई खत्म कर देंगे ये शॉल्डर के सेंटर को इस तरह खौलते हुए ये बाजू पर जहां हमने कट का निशान लगाया था इन दोनों को अपस में टच करते हुए हम ये रॉन्ड में सिलाई लगाएंगे ये देखें फ्रेंड्स ये हमने दोनों बाजू स्टीच कर लिये हैं और साथ ही हमारा फ्राक भी कम्प्लीट हो चुका है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें फ्रेंड्स को शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें नई वीडियो त